11 सितंबर भादो मास का बड़ा सोमवार। चुपचाप यहाँ डाल देना थोड़ी सी चावल, बनेंगे सारे बिगड़े काम, मिलेगी सभी कष्टों और संकटों से मुक्ति। भोलेनाथ करेंगे सभी मनोकामनाओं को पूर्ण। दोस्तों, देवों के देव, देवाधिदेव महादेव ही एकमात्र ऐसे भगवान हैं जिनकी भक्ति हर कोई करता है, चाहे वह इंसान हो, राक्षस हो, भूत प्रेत हो अथवा देवता हो। यहाँ तक कि पशु पक्षी, जलचर, नभचर, पाताल लोकवासी हो अथवा वैकुंठवासी हो, शिव की भक्ति हर जगह हुई है। जब तक दुनिया कायम है भगवान शिव की महिमा गाई जाती रहेगी। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव ही ऐसे भगवान हैं जो शीघ्र प्रसन्न होकर अपने भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। भगवान शिव का वार सोमवार माना जाता है। ऐसे में कहा जाता है यदि सोमवार को अगर भगवान शिव की सच्चे मन से पूजा की जाए तो सारे कलेशों से मुक्ति मिलती है और मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। शिव सदा अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं, इसलिए मान्यता है भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए सोमवार को सुबह उठकर स्नान करके भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। इस दिन भगवान शिव के साथ माता पार्वती और नंदी जी को गंगाजल चढ़ाएं। साथ ही इस दिन शिव जी पर खास तौर से चंदन, अक्षत, बेलपत्र, धतूरा या आंकड़े के फूल चढ़ाएं। ये सभी चीजें भगवान शिव को प्रिय हैं। इन्हें चढ़ाने पर भगवान भोलेनाथ जल्दी ही प्रसन्न होकर अपनी कृपा बरसाते हैं। दोस्तों, अगर आप पैसों की तंगी से परेशान हैं, आपके घर आर्थिक समस्या चल रही है, धन की हानि होती रहती है, धन संबंधी सभी प्रकार की समस्या को दूर करने के लिए और धन प्राप्ति के योग बनाने के लिए आज की इस वीडियो में हम आपको चावल से करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भोलेनाथ की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं जल्द ही दूर हो जाती हैं। भगवान भोलेनाथ की कृपा से धन प्राप्ति के योग मिलते हैं और धन का लाभ होता है। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य देखें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस आसान और असरकारक उपाय के बारे में। यह उपाय आपको सोमवार के दिन करना है। आप इस उपाय को प्रदोष के दिन, प्रदोष व्रत के दिन, शिवरात्रि के दिन भी कर सकते हैं। उपाय करने के लिए आपको भोलेनाथ के मंदिर में जाना है। उपाय करने से पहले आप स्नान अवश्य ही करें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें।
उपाय करने के लिए आप थोड़े से चावल लें। वैसे तो यह उपाय आपको आधा किलो चावल से करना चाहिए, लेकिन अगर आपके घर में समस्या है, आधा किलो चावल नहीं ले सकते, तो आप एक मुट्ठी चावल से भी इस उपाय को कर सकते हैं। लेकिन इस उपाय को करते समय आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि उपाय में आप जो चावल इस्तेमाल करें वह साबुत होने चाहिए। देवी देवताओं के पूजन में सदैव साबुत चावल का ही इस्तेमाल किया जाता है। साबुत चावल पूर्णता और पवित्रता के प्रतीक होते हैं। साबुत चावल को ही अक्षत कहा जाता है। अक्षत के बिना कोई भी पूजन अधूरा रहता है, इसलिए पूजन के दौरान कभी भी टूटे हुए चावल का इस्तेमाल ना करें, जिससे आपको पूजन का पूर्ण फल प्राप्त हो। दोस्तों, चावल लेने के बाद अब आप भोलेनाथ के मंदिर में जाएं। आपको भोलेनाथ के ऐसे मंदिर में जाना है जहां भोलेनाथ की शिवलिंग हो। वैसे तो भोलेनाथ का आप किसी भी रूप में पूजन कर सकते हैं, लेकिन शिव पुराण में वर्णित है कि भोलेनाथ का लिंग के रूप में यानी कि भोलेनाथ की शिवलिंग का पूजन करने से भोलेनाथ अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और भक्तों को मनचाहा वरदान देते हैं। इसलिए यह उपाय भी आपको भोलेनाथ की शिवलिंग पर करना है। उपाय करने से पहले आपको भोलेनाथ के शिवलिंग का शुद्ध जल से अभिषेक करना है, यानी कि जलाभिषेक करना है। अगर आपके घर गंगा जल है तो इस जल में आप गंगा जल अवश्य ही डाल लें। भोलेनाथ की शिवलिंग का अभिषेक करते समय आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते रहें। अभिषेक करने के पश्चात आप अपने दोनों हाथों की हथेलियों से शिवलिंग को अच्छी तरह से रगड़ें। शिव पुराण में वर्णित है, जलाभिषेक के पश्चात हाथों से शिवलिंग को रगड़ने से हाथों में मौजूद दुर्भाग्य की रेखाएं मिट जाती हैं और भोलेनाथ की कृपा से भाग्य उदय हो जाता है। लेकिन यह ध्यान रखना है कि केवल पुरुष ही शिवलिंग का स्पर्श करें और शिवलिंग को रगड़ें, महिलाएं और कन्याएं शिवलिंग का स्पर्श ना करें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिवलिंग के रूप में भगवान भोलेनाथ घोर तपस्या में लीन हैं, इसलिए महिलाओं को शिवलिंग का स्पर्श नहीं करना चाहिए। माना जाता है जो महिलाएं शिवलिंग का स्पर्श करती हैं, माँ पार्वती उनसे नाराज हो जाते हैं और उनको पूजा का विपरीत फल भी प्राप्त हो सकता है। इसलिए महिलाओं को शिवलिंग का स्पर्श नहीं करना चाहिए। कुछ लोगों को यह गलतफहमी होती है कि सिर्फ कुंवारी कन्याओं को ही शिवलिंग का स्पर्श नहीं करना चाहिए। ऐसा गलत है। आप कुंवारी कन्या हो या फिर विवाहित महिला हो, किसी को भी शिवलिंग का स्पर्श नहीं करना चाहिए। इसलिए महिलाएं और कन्याएं सिर्फ शिवलिंग का जलाभिषेक करें, शिवलिंग को स्पर्श ना करें। जलाभिषेक करने के पश्चात अब आप चावलों में से थोड़े से चावल अपने दाहिने यानी कि राइट हैंड में लें और इस मंत्र का जाप करते हुए आप भोलेनाथ के शिवलिंग पर चावल अर्पित करें। मंत्र इस प्रकार है: इदम अक्षतम ओम नमः शिवाय।
मंत्र इस प्रकार है, इदम अक्षतम ओम नमः शिवाय। इस मंत्र का आपको एक बार जाप करने के बाद शिवलिंग पर एक बार चावल चढ़ाने हैं। फिर आप दूसरी बार चावल हाथ में लें और फिर से इसी मंत्र इदम अक्षतम ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आप दूसरी बार शिवलिंग पर चावल अर्पित करें। इस प्रकार आपको तीन बार इस मंत्र का जाप करना है और तीनों ही बार यह चावल शिवलिंग पर अर्पित करने हैं। दोस्तों, चावल अर्पित करने के पश्चात आप भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, भगवान शिव माँ पार्वती को प्रणाम करें और अपनी धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात अब आप ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आपके पास जो बचे हुए चावल हैं, अगर आप आधा किलो चावल से यह उपाय कर रहे हैं तो बचे हुए चावलों को आप किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान कर दें। अगर आप थोड़े से चावल से यह उपाय कर रहे हैं तो जो बचे हुए थोड़े से चावल हैं, इन्हें आप पक्षियों को डाल दें। आप इन चावलों को अपने घर की छत पर या फिर खुले ऐसे स्थान में डाल सकते हैं जहां पर पक्षी इन चावलों को खा लें। दोस्तों, इस उपाय को करने से भगवान भोलेनाथ की कृपा से धन प्राप्ति के योग बनने शुरू हो जाते हैं। शिव पुराण में बताया गया भोलेनाथ की कृपा से धन संबंधी समस्याओं को दूर करने का ये बहुत ही आसान और असरकारक उपाय है। इस उपाय को करने से जल्द ही पैसों की तंगी दूर हो जाएगी, धन की हानि नहीं होगी और धन प्राप्ति के योग बनने शुरू हो जाएंगे। दोस्तों, ध्यान रखें, यह उपाय आपको लगातार पाँच सोमवार तक करना है। आप महिला हैं तो पीरियड के दौरान इस उपाय को ना करें। जब आप शुद्ध हो जाएं फिर आप अगले सोमवार को इस उपाय को कर सकते हैं। इस उपाय को आप सोमवार के दिन सुबह के समय भी कर सकते हैं, लेकिन संध्या काल के समय यानी कि प्रदोष काल जो होता है, आप उस समय इस उपाय को करेंगे तो ज़्यादा शुभ रहेगा, क्योंकि प्रदोष काल भोलेनाथ के पूजन का समय होता है। प्रदोष काल संध्या काल से सूर्यास्त से 45 मिनट बाद तक माना जाता है। भोलेनाथ का पूजन करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। भोलेनाथ के शिवलिंग का जब आप पूजन करें तब आप शिवलिंग पर हल्दी भूल कर भी ना चढ़ाएं, ना ही लाल रंग के कोई भी पुष्प आप शिवलिंग पर अर्पित करें। शिवलिंग पर कुमकुम या रोली भी ना चढ़ाएं। शिवलिंग पर शंख से जल भी नहीं चढ़ाना चाहिए। शिवलिंग पर नारियल पानी भी ना चढ़ाएं। इसके साथ ही यह भी ध्यान रखें कि तिल शिवलिंग पर भूल कर भी तुलसी दल ना चढ़ाएं। तुलसी दल भगवान विष्णु की पूजा में अवश्य ही इस्तेमाल करें, लेकिन भोलेनाथ की पूजा में तुलसी दल का भूल कर भी इस्तेमाल ना करें। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि भोलेनाथ की शिवलिंग की सदैव आधी परिक्रमा करें। भोलेनाथ की शिवलिंग की जो जल धारा है उसको भूल कर भी ना लांघें।
भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए इस उपाय के साथ इन बातों का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.